ओम्याश्री स्वयं सुगिते नंभवने स्वलक्ष्मी पापात्म नाम कृद्य अम्रदे सु बुद्धी शद्धा साधाम गुलजन प्रफवास लज्जा ताम्त्वाम नतास्म परिपालाय देविविश्वं शरनागद दीनार्थ भरित्रान परायने सरवश्यार्ति हरे दे वी नारायनी नमोस्तुते नमस्का स्वागत है आपका आचारिवानी में आचारे डॉक्टर विक्रमादित आपके साथ हो और हम बात करने जा रहे हैं मिथन राशी वालों के भविश्वल की देखिए मिथन राशी वालों इस वक्त ग्रहनक्षित्रों का योग जो आपके मंगल चल रहे हैं आपके लगन में आपकी राशी के स्वामी बुद्ध हो जाएंगे अस्थ सितंबर के मद्यकाल में इसके साथ साथ सूर्य परिवर्तन करकर आपके प्राक्रम भाव स्वग्रही से निकलकर चतुर्त भाव में प्रदारपन करने के योग बराएंगे शुक बागे में बैटे तो हैं लेकिन वक्री स्तिती में हैं। करेंगे आपको बारे में जिस्तिती को करना है उपाय वह भी आप समझ लिएगा महालक्ष्मी के वृत चल रहे हैं बड़े सुन्दर हैं। करने की युग दिखाई दे सकते हैं आपको सिलस्लेवार तरीके समझने का प्रयास आपको करना चाहिए। 13 सिदंबर के दिन शुक्रवार का अफसार है भाद्रपद महीना का चल रहा है शुक्रपक्ष की दश्मीत दिती है। ग्रहनक्षत्रों के दिश्टिकोर से देखा जाए तो आपके अंदर अच्छा वलवला अच्छा शक्ती संपन दिन दिखाई देता है। फिल्कुल मोटिवेट रहेंगे और कारे करने का प्रयास करेंगे चाहिए भागे थोड़ा कमजोर साथ दे रहा है। आपके अंदर एनरजी अच्छी दिखाई देती है। उस एनरजी का उपयोग आपको करने का प्रयास करना चाहिए। समस्या केवल भाईये रूप से पूजन कर लेते हैं। लोग महालक्ष्मी का आर्ति कर ली यह कर लिया। केवल पूजन का दो फूल चड़ाती है। यह पूजा की भाईये रूप हुआ है। तो ऐसे में मंत्र जब, यग्य, यह सब चीज करका सुन्दर विधी का पालम करते हुए यदि किया जाए चमतका होता है। जो भी करते हैं उनके समझीमन में इस सुन्दर रूप से योग बनता ही है। तो ऐसे मावश्य ध्यान रखते हुए कारी करने का प्रयास करना चाहिए। शुक्रवार है। गव पूजन करें, कन्या पूजन करें यह आपके लिए अच्छा रहेगा। चौँ तारी के दिम बात करें, शनीवार है, उस दन और एकादशी तिति है। मकर राशी में चन्दमा का परिवर्तन होने की योग बन रहे हैं। आपके शुक्रवार अश्टम भाव में चन्दमा पतारपन कर लेंगे, ब्रस्पति से द्रश्ट हो जाएंगे और यह आपक कुछ डिपेंड करता है आपके कर्म, पॉजिटिव, स्पीड पर, कर्म पर, सहीर रास्ते में चलने पर, सब कुछ इस पर डिपेंड कर रहा है, धम ध्यान रखें, ततस्तो कर काम करने का प्रयास करें, यह आपके लिए सबसे जरूरी है। शनी का उपाय करने का अद्बु दिवस है, आपने कारिकरम के आरम में आपको हलकी से एक भनग दी थी, कि शनी इन दिनों चल रहे हैं वक्री, भागे में बैठे हुए वक्री स्थान में, और वक्री चलेंगे 15 करीब करीब नवंबर तक, तो ऐसे भाईचन शनीवार और एकादशी का सुन्दर योग बना ह एक दिव्य उपाई, शायद आपने कभी ध्यान नहीं दिया होगा, तिल का संबंद शनी के साथ होता है, और कहा जाता है कि तिल के उपयोग समझ शनी के उपाईव में करना चाहिए, चाहिए यग्य में करें, चाहिए तरपन में करें, चाहिए पीपल के ओपर कुछ शनी का संबंद शनी के साथ है, यह एक उपाई इस दिन करने से, कहा जाता है कि शनी हमारे जो अभी डेड़ महीने तक दो महीने तक यहाँ चलने वाले हैं, और अन्यसरी के परशान करने के युग बनारे हैं, भाग जगाने में कश्ट दे रहे हैं, तो यदि आप इसको कर बहुत सुन्दर रहे हैं, एक और मंत्र है, शन्नो देवी रविष्ट्रयाप भवन्त पीता है, शन्नो रविष्ट्रवन्त रहा है, इसके द्वारा भी यदि आभिशेक कर लें भवान का विश्नुस का, तो भी आपके लिए बहुत सुन्दर रहेगा, कश्ट निवृत कर बहुत सुन्दर रुपाय करने का प्रयास करना चाहिए, पंदा तारीक के लिए बात करें, रविवार का वसर और द्वादशी तिति है इस दिन भादर प्रदमास की शुक्ल पक्ष की द्वादशी और इस दिन ग्रहनक शित्रों के दिष्ट्री कोन समझा जाए, तो बुद्ध पढ़ रही है, अस्त हो जाएंगे बुद्ध तो इनिशेट लेने में थोड़ी और दिक्कत आती दिखाई दे रही है, कर्म करने का प्रयास कीजे, कहीं न कहीं थोड़ा सा लिजीनेस होंगे, तो अननेसेसरी के कष्ट से योग बंते दिखाई देंगे, तो थो सूरे भी परिवर्तन की तरफ जा रहे है, और ये सूरे का परिवर्तन थोड़ा सा स्वास्त की मामले में कहीं न कहीं कष्ट देने की योग बना सकता है, 16 थारिक सोंबार का अवसर त्रिवोध शीति थी, कुम्ब राशी में चंद्रमा का प्रवेश होता दिखाई दे रहा लेकिन सूरे का परिवर्तन कहीं न कहीं स्वास्त के मामले में, अननैसेसरी की थोड़ी सी वीकनेस कहीं न कहीं शारिक तोर पर दुरबलता को उत्पंद करता देखाई देगा, थोड़ा सा ध्यान रखें, अच्छे से विटमिन, मल्टि विटमिन इत्यादी का सेवन करने क प्रयास करना चाहिए, घी का दान करना चाहिए, यह आपके लिए अच्छा रहेगा, इसको करने का आपको प्रयास करेंगे तो अच्छा रहेगा, वैसे हम आलक से एक वीडियो भी दालेंगे, जो करनेया राशी पर सूरे का प्रभाव रहेगा, क्योंकि इन दिनों करनेया पूर्णिमा का शाध इसी दिन किया जाएगा, तो यानि 17 तारिक से शाध हो रहे हैं आरंब, आपका मन धर्म में अच्छा लगेगा, अच्छे कारे करोगे, जितना दान पुन्य करोगे, उतना बढ़िया आपके लिए आगे बढ़ने का यूग बन सकता है, भवान सत्निरान की पूजा भी करने का प्रयास कीजे, देगी शाध दारम हो रहे हैं, तो नित्य पती अपने पित्रों के निमित, पित्य तरपन से नि अच्छे के निवर्ति के यूग बन जाते हैं, यदि आप घर पे नहीं कर पा रहे हैं, तो आश्रम का पूर्ण व्यवस्ता है, आप अपने नाम से, अपने गोत्र से, अपने पित्रों के नमित, इस तब कारे कर सकते हैं, या पर उसके लिए पूर्ण व्यवस्ता के लिए वो नमबर स्क्रीन पे हैं उन पर जिसम पर साथ सकते हैं अठारा तारी के दियम बात करें तो बुद्वार का अवसर है और ये तिती बहत खास है क्योंकि इस दिन दो दो ग्रहों का परिवर्तन का योग बन रहा है पूर्णिमा है इस दिन और अश्विन का महीना आरंभ हो रहा है इस दिन लेकिन पहली तिती में ही प्रतिपता शे हो गई है पूर्णिमा करीब 8.30 तक रहेगी उसके बाद प्रतिपता आ जाएगी दिल्ली के बंचांग के अनुसार से यह कहीं न कहीं आपके लिए अच्छे रहेंगे सफलता देने के योग भी बनाते दिखाई दे रहे है तो प्रतिपता का शाद है लेकिन इस दिन चंद्र ग्रहन भी है और यह चंद्र ग्रहन जो विशश्वतर पर पढ़ रहा है मीन राशी में चलते हुए चंद्रमा यह ग्रहन का यह योग बना रहे है यह आपकी राशी के अनुसार से थोड़ा सम्मान में कष्ट देने की योग बना सकता है तो सम्मान का ध्यान रखते हुए कारे करने की जरूरत है हारी चीजों का दान, हो सके तो मुंग की दाल का मुंग का दान, दाएं को खिलाना, इस सब उपाये करें, और साथ सब हो सके तो आपके लिए अच्छा रहेगा भवान विश्णु की उपासना, ओम नमो भगवते वासु देवाई, इस मंतर का ग्रहन का अलमें अवश्च जरुद पड़ेगी और साथ अन्यस्रीक लैशों से बचते हुए कारे करने की जरुद है, यह चंद्र ग्रहन जो है, विशेशतार पर हमें समझना चाहिए, मीन दाशी में पढ़ने वारा चंद्र ग्रहन है, और ऐसे में ग्रहन के दिश्चिकों से इसका प्रभाव भी लेकिन इरान, इराग, पूरे यॉरप में, अमेरिका में यह ग्रहन पड़ेगा, और इसके 15 दिन बाद दूसरा ग्रहन भी पड़ेगा, सूरी ग्रहन भी पड़ेगा, विशेशतार पर वह भी धियान रखने बाद 2 अक्टूबर को पड़ेगा, तो यह दोनों के दो जो ग ग्रहन पड़ रहे हैं, विशेशतार पर दिखाते हैं, कि कहीज ना किसी राज्य में, कोई बहुत विशेशतार पर घटना कट सकती है, और आप देखी रहे हैं, इस विशेशतार पर पूरा मिडल इस्ट के अंदर जो हाल चल रहा है, वो बढ़ा भयावा है, यही इस्तित दिखाती है, प्राकितिक आपदाओं का योग भी बन सकता है, इस समय में, खुछ भयावास्तिती बन सकती है, तो जो भी कारे कर रहे हैं, मिसालधानी से कारे करने का प्रयास करें, ग्रहन अक्षित दिखाते हैं, कि रेल इत्यादी, कि वायु इत्यादी की दुरुगटना के बहताओं, प्रोण व defer, आपने विशेशचता पे अवश्चिकने का प्रयास करें, जो ग्रहन अक्षित्रों के दिखटरें, कारे करेंगे, तो आपके लिए अज़्या रहेगा, आँ आपके अच्छा रहेगा, इस पाय बी जानने का प्रयास किए, अब हम बातकररें, 19 तारीकों मेंतन राशिवालों ग्रहना शित्रों का योग 19 सितंबर के दिन कैसा है। तो ब्रस्पतवार का वसर आश्मीन का महीना आरम हो चुका है। गरशन पक्षा आरम है। दुत्य आतिती है और प्रतिबदा शेय हो गई थी। पका जाता है कि कोई तेधी शेय हो जाए किसी महीने के आरम में तो वो महीना थोड़ा सा कहीं नगे अनिश्टकारी हो जाता है। वैसे तो grand के योग ही चल रहे हैं लेकिन शाद का महीना जो अश्विन का महीना प्रतिबदा में शेय होना कहीं ना कहीं अशुब नहीं है शुबी है ये बुर्धी की आगे बढ़ने के योग बनाती दिखाई तरी शांती का लाने का योग बनाती ये बहुत अच्छा है लेक दिमाग को खुलने की जरुवात है इन दिनों grand action के दिश्चिकोन सब्सक्राइब राहू को जो है आपके सब्सक्राइब का दशंभाव में चली रहे और उसके साथ-साथ चन्मावे वाविद्यमाने तो कहीं ना कहीं दिमाग में कई विचार ऐसे हो सकते हैं तो लेट आए लेकिन यदि आपने जल्दी में थोड़ा सा विचार कर एक काम कर लिया सोचा बहुत जल्दी तक कि एवल decision लेने में कहीं कुटाई नहीं बरती तो चीजों को आप अच्छे रूप से सफलता की तरफ ले जा सकते हो ये दिखाई देता है दूतिया का शाध इस दिन किया ज जाता है 20 तारी के दिन बाद करें शुक्रबार का उसर तृतिया तिति इस दिन वित्यमान है और साथ साथ मेश राशी में चन्मा परिवर्टन का योग बना रहे हैं और ये परिवर्टन आपके लिए और अच्छा ही दिखाई देता है पॉजिटिव रिजल्ट लाने की य पुंति दिखाई देंगे तो इन दिनों महालक्ष्मी के जो वरत चल रहे हैं वो अपने आप में बड़े अद्भुत हैं कहा जाता है कि इन महालक्ष्मी के वरतों में जो भगवती महालक्ष्मी के अराधना कर लेता है लेकिन एक बात समझें किवल वरत वरत नहीं है पसंद करने के लिए जिसको महालक्ष्मी उपनिशत के अंतरगत भगवती के अराधना करने का रिवेद के अंदर बताया गया है वह 16 मंत 16 विधियां उपस्तित की गई बड़ी शद्धा के साथ यदि इन 16 दिनों में आप भगवती महालक्ष्मी के अराधना जिसके बारे म हमने आपको बताया कि जो महालक्ष्मी के वरत आरम होते हैं आम तोर पर भाये कृतित बहुत सारे कर लेते हैं वरत कर लेंगे और पतानी सोला जो गाठो वाली माला भी धारण कर लेंगे लेकिन जो वास्तिक विधियां मंतर जप और यग्य भगवती की प्रसंता के लिए गो नहीं हो पाता है और हम सत्यमाने आपको हम बताए कि अदभुत है महालक्ष्मी की जो वरत हैं कहा जाता है कि महालक्ष्मी की जो वरत इन सोला दिनों में जो करते हैं और स्री सूत का पाठ नित्य पती करते हैं भगवती महालक्ष्मी उन पर अदभुत करपा करती हैं प भग्त कर् sposa पहुंचेँ जब शीर स्ङागर के ऑंदर भवां के पहँचने पठें नहीं तो भगू बड़े रुष्ट हुए महाराज लगया कि भगत आया भगवान पिश्टाम कर रहे है भगवान योग निद्रा में थे और कहा जाता है कि योग निद्रा वो चीज है कि जिसे निकलने के लिए भगवती स्वेम प्रेड़ना देती है भगवान को उनकी नित्रों में जाकर तो उससे बाहर लाने के लिए भगवती की प्रेड़ना उस वक्त थी नहीं तो का जाता है भगू ने महाराज ने भगवान के भरदे पर अगहात किया पैर मुमें रखा च्छाती पर भवान ततकाल उठे और महाराज आप मेरी दिश्टता शमा करें महाराज भगू आए और भगता है और भगवान सोते रहे तो भवान ने ततकाल महाराज भगू को प्रसंद किया और कहा महाराज मेरी लाइक जो आग्या हो पता है आप तो भगवान भगु महाराज के साथ जो भी वारताला भगवान की हुई लेकिन भगवती भगवान के पास विराजमान थी उन्होंने महाराज भगु से कहा कि महाराज भगु आपने भगवान का अपमान किया तो मैं आपको शाप देती हूँ कि आज के बाद मैं आप डामणों के पास नहीं जाओंगे, आपके पास नहीं जाओंगे। आपके पाध उपर हमारी कृपा नहीं होगी। आपको उनके पास जाने के लिए बाद होना पड़ेगा। आपने विवेकर अंद्योगाश्रम में इन सुला दिवस में महायग्य, महालक्षमी का रखा हुआ है। आप भी इसमें संभलित होकर माभगवती कृपा प्राप्त करणे के लिए। जो कहते हैं ना कि भगवती कृपा प्राप्त नहीं होती विजी नहीं जानते हैं। यदि हजारों लोगों पर, हजारों लोग के माध्यम से हजारों बार इस प्रयोग को करके देखा है भगवती महालक्षमी के अद्भुत करपा प्राप्त करने का रास्ता अद्भुत रूप से बनता है। तो बड़ी शद्धा के साथ इन महालक्षमी के वर्दों में भगवती के याराधना करने का आपको प्रयास करना चाहिए इसके साथ साथ शाद भी आरम हो रहे हैं इसे अभी बहुत शाद भी अद्भुत चीज है हमारे जीवन में कर्मा अनुसार हमें कई प्रकारे कर्म करने होते हैं कई प्रकार के रिण होते हैं पित्र दोष्ट जैसी कोई चीज शायद, आप रुष्ट हो सकते हैं, पित्रों से पित्र आप से रुष्ट कभी नहीं होगे, हाँ, रिन होता है जो आपने उतारा नहीं, तो सिर्पे चड़ता जाता है, भात कर्म का भार जो चड़ता जाता है, दुश कर्म का भार चड़ता किसी के माता-पिता किसी से रुष्ट कैसे हो सकते हैं, वो तो संसार के विप्रिद जाने पर भी हमारे माता-पिता हमसे कभी रुष्ट नहीं होंगे, इस बात का हमको ध्यान रखना चाहिए, लेकिन रिन आप नहीं उतारेंगे, तो फिर वो आपको जो कहा जाते हैं, को शाद करना चाहिए और किसको निशाद करना चाहिए अरे हर वेक्ति को शाद करना चाहिए क्या चोटा क्या बड़ा क्या इस्त्री क्या पुरुष जी हां आज तो बड़ी विजित्र विवस्था यह एज बन गई है कि बड़े भाई साब करेंगे छोटे भाई करते ही नही किया इस तरी कहती है कि पुरुष कर लेंगे हमने नहीं किया अरे शास्त रहा पिता माता जो पित्र थे वो सब के हैं यह सब को करने का अधिकार है सब को करना चाहिए नित्यपती और उसमें कोई बहुत बड़ी परिपाटी नहीं है जाजारों रुपे खर्चोंगे कि शद् समर्पण है खाली शाद शद्धा से ही बना है तो शद्धा का समर्पण है आप केवल जल ही अर्पित कर देंगे उसी से पित्रों की तरपित हो जाती है पस याद उनके नेमित्र गायत्री का जब कर लेना उनके नेमित्र गायत्री मंत्र का पाठ कर लेना उनके नेमित्र ज आप सब इस बात को मानें, शास्त्र में अनेक प्रकार से इन समस्त बातों को बहुत सुन्दा तरीके से व्यक्षा दी गई है, समझाया गया है, लेकिन कुछ तथा गतलित लोग इसको प्रपंच के रूप में उपस्तित करते थे, हाँ, कुछ है भी स्तिती ऐसी, कि आज शास्त्र में तो एसा कहीं नहीं कहा गया, कि आप पूरे गाओं को बोजन कराएं, शाध्धा के साथ अपनी सामर्त को देखते हूए, इस बात को कर्म को करने का प्रयास करना चाहिए, परिपार्टी गल्ध कहां से आरम हुई कि कि किसी बड़े वैक्ति ने भोजन कराया, आप जाके वहां भोजन करके आए और उसके बाद आपने उस समाज में अपनी नाक प्रतिष्ठा रखने के लिए, अपनी नाक को बढ़ा करने के लिए, कि उससे बढ़ा परिपाटी मुझे करनी है, तो पित्र तो नहीं, शास्त्र तो नहीं कहता है, तो शास्त्र को गलत तर करने का प्रयास करें हमने कई बार अपने इस चैनल के मादищ से आपको संपूर्ण विधी बताने का प्रयास किया है और उसको करेंगे इन शाधों के दुरू मेरे नित्य पती आप अवश्य है पता नई जिन आपके पित्र हैं जिन कि आपको याद है उस दिन तो कम से तिती पर उनका जवगा है उस तिती पर अवश किसी प्रामण को बुलाओं कर प्राम hon कर दो कि बुछ कि कुछ कि मंत कर दीजिए कुछ कुसी को उतने ही नहीं कर सके तो यह संपूर्ण व्यवस्ता है, हमारे आश्रम्प हमने व्यवस्ता करी है, आप यदि अपने घर पे नहीं कर पा रहे हैं किसी कारण से, तो यहाँ पे तरपन की, गायत्री, यक्गी की और जपित्यादी की सब की सुन्द्रामण, भूजने त्यादी की सुन्दर व्यवस्ता है, आपके सामने उननेसिसरी कुछ न कुछ कष्ट कैसा परशानी चलती रहती है और हम समझ नहीं पाते हैं फिर किसी विक्ति के कारण से मनुमस्तिक्ष में ऐसा भावा जाता है कि जब दुर्ख चल रहा होता है कि पित्र दोश हो गया पित्र दोश नहीं अब पुन्हा कहेंगे हम पित्र रि उन दिनों में विशेशतर पर आश्रम पर सुन्दर व्यवस्था रहेगी और शाद्य जो आरंभ हो रहे हैं वो 17 तारिक से आरंभ हो रहे हैं 17 से नंबर से लेकर आरंभ होंगे तो पूरे के पूरे 16 दिनों में आश्रम पर सुन्दर यग्य गायत्री का ही है रहेगा और साथ साथ ब्रामन भोजने त्यायत्तापण की विवस्था भी रहेगी आप अपने गोत्र के अनुसार से जानकर जिदी जानकर आश्रम से इन सुविधाओं का लाब भी ले सकते हैं